फाइनली टाटा वालों ने tata curvv के प्राइस को अनवील कर दिया है और इसकी प्राइस रेंज को देखते हुए आप ये बोल सकते हो कि भाई ये कंपटीशन दे सकती है हमारी Hyundai Creta को, जिस कार को उसके सेगमेंट में आज तक कोई कार हरा नहीं पाई। यहाँ तक कि सेम प्लेटफॉर्म और सेम इंजन के साथ आने वाली सेल्टोस भी इस कार को कभी हरा नहीं पाई। तो देखते हैं भाई tata curvv इस कार को सेल्स फिगर के मामले में हरा पाती है या नहीं। तो भाई प्राइस रेंज को डिस्कस करने से पहले थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेते हैं इसके Hyundai Creta से कितने डिफरेंस है, कितनी बड़ी है, कितनी छोटी है। आप सब लोग भी इसके डिफरेंस को देख के शॉक हो जाओगे। तो भाई जो हमारी tata curvv है उसकी लेंथ हमें बाईस एम एम छोटी मिलती है Hyundai Creta से। वहीं पर हम इसकी विड्थ की बात करें तो tata curvv के अंदर हमें बीस एम एम विड्थ ज्यादा मिलती है और हाइट हमें पाँच एम एम कम मिलती है क्रेटा से। और वहीं पर अगर इसके व्हील बेस की बात करें तो व्हील बेस पे भाई हमें tata curvv का क्रेटा से सत्तर एम एम कम मिलता है। तो भाई देख रहे हो कूपे कार होने के बाद भी ये क्रेटा से छोटी है लेंथ में। बाकी बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की तो भाई tata curvv के अंदर हमें अठारह एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस ज्यादा मिलती है। और बात करें क्रेटा और curvv में इंजन ऑप्शन की तो दोनों में हमें तीन तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं, दो पेट्रोल और एक डीजल। तो सबसे पहले बात करते हैं जो इनका सबसे बेसिक पेट्रोल वेरिएंट होता है। तो curvv के अंदर हमें वन पॉइंट टू लीटर का रेवोट्रॉन इंजन मिलता है जो प्रोड्यूस करता है अराउंड एक सौ बीस बी एच पी की पावर और एक सौ सत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क। वहीं पे क्रेटा के अंदर हमें वन पॉइंट फाइव लीटर का M P I petrol engine मिलता है जो प्रोड्यूस करता है एक सौ पंद्रह पी एस की पावर और एक सौ चौवालीस न्यूटन मीटर का टॉर्क। यहाँ पे भाई टाटा का रेवोट्रॉन इंजन ज्यादा पावर प्रोड्यूस करता है, बल्कि वो इंजन छोटा भी है और वो थ्री सिलेंडर इंजन है। और अगर बात करें इसके अंदर आने वाले डीजल इंजन की तो टाटा के अंदर हमें वन पॉइंट फाइव लीटर का Kryojet four cylinder diesel engine मिलता है जो प्रोड्यूस करता है एक सौ सोलह बी एच पी की पावर और दो सौ पचास न्यूटन मीटर का टॉर्क। वहीं पर क्रेटा के अंदर क्रेटा का मोस्ट पॉपुलर इंजन मिलता है जो कि वन पॉइंट फाइव लीटर का C R D I four cylinder diesel engine, जो कि भाई अपनी स्मूथनेस और रिलायबिलिटी के लिए काफी ज्यादा पॉपुलर है। उसके अंदर मिलती है एक सौ सोलह बी एच पी की पावर और दो सौ पचास न्यूटन मीटर का टॉर्क। यहाँ पे भाई हमें टॉर्क कम मिलता है tata curvv के मुकाबले, बट भाई इस इंजन की रिलायबिलिटी और परफॉर्मेंस काफी ज्यादा अच्छी है और काफी ज्यादा लोगों ने ट्राई कर रखा है ये वाला इंजन, तो लोगों को ज्यादा विश्वास उसी पे है। बट भाई टाटा का भी इंजन इस कार के इंजन से कम नहीं है, वो भी बढ़िया टक्कर दे रहा है इसको। वहीं पे टाटा वालों ने अपने इस tata curvv के साथ एक नए इंजन को भी इंट्रोड्यूस करा है जो कि वन पॉइंट टू लीटर का जी डी आई इंजन, जिसका टाटा वालों ने नाम रखा है हाइपर इऑन, जो प्रोड्यूस कर सकता है एक सौ पच्चीस बी एच पी की पावर और दो सौ पच्चीस न्यूटन मीटर का टॉर्क। और वहीं पे जो क्रेटा का one point five G D I turbo petrol engine है वो प्रोड्यूस करता है एक सौ साठ बी एच पी की पावर और दो सौ तिरेपन न्यूटन मीटर का टॉर्क, जिसमें भाई क्रेटा क्लियर विनर बन जाती है, उसको ज्यादा पावर मिलती है। और tata curvv के अंदर भी हमें सिक्स स्पीड मैनुअल मिलता है और seven speed dual clutch automatic मिलता है। सेम ही भाई हमें क्रेटा के अंदर सिक्स स्पीड मैनुअल मिलता है और seven speed dual clutch transmission मिलता है। बाकी आप लोगों को एक चीज बताऊं टाटा वालों के बारे में कि टाटा ने अपने one point two litre Revotron engine के साथ आपको फ्रंट डिस्क ब्रेक दिए और रियर ड्रम ब्रेक दिए। वहीं पर जो इसका वन पॉइंट फाइव लीटर का डीजल इंजन है और जो इसका जी डी आई इंजन है वन पॉइंट टू लीटर का, उसके अंदर हमें फ्रंट भी डिस्क ब्रेक मिलते हैं और रियर भी डिस्क ब्रेक मिलते हैं। मतलब टाटा वालों ने इसमें थोड़ा भेदभाव कर दिया अपने कस्टमर्स के साथ। अगर आप लोगों को इसी टॉपिक पर और अच्छी तरीके से डिटेल में, मतलब इन डिटेल वीडियो चाहिए तो भाई कमेंट्स में बता देना, मैं वो वीडियो भी ले आऊंगा। तो चलो बात करते हैं इस कार की प्राइस रेंज की, जो कि स्टार्ट होती है nine point nine nine lakh rupees से। और इस कार के अंदर हमें टोटल सात वेरिएंट्स मिलते हैं अलग अलग। तो सबसे पहले वेरिएंट का जो नाम रखा है टाटा वालों ने वो रखा है स्मार्ट, जिसके पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस तो nine point nine nine lakh rupees से स्टार्ट हो जाती है। वहीं पर जो इसका डीजल इंजन है उसकी प्राइस स्टार्ट होती है eleven point four nine lakh rupees से। और ये सभी प्राइस इंट्रोडक्टरी प्राइस है इस कार के, जो कि वैलिड रहेंगे इकतीस अक्टूबर तक। तो अगर स्मार्ट वेरिएंट की बात करें कि टाटा वाले इसमें क्या ऑफर करते हैं, तो इसके अंदर हमें six airbag, L E D headlamps, L E D tail light और एल ई डी डी आर एस मिलते हैं। एंड उसी के साथ साथ इसके अंदर हमें एक्स you we seven hundred की तरह फ्लश डोर हैंडल मिलते हैं विद welcome light. और इस वेरिएंट के अंदर हमें ऑल पावर विंडो मिलती है और two spoke illuminated digital steering wheel मिलता है। और उसी के साथ साथ इसके स्टीयरिंग व्हील पर हमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल भी मिलते हैं, क्योंकि इसके अंदर आता है फोर इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि भाई टाटा की पंच जैसी गाड़ियों में भी आता है और अगर नेक्सॉन का आप देखो तो नेक्सॉन के लोअर वेरिएंट्स में भी आता है। वही सेम भाई इसके अंदर भी आएगा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। बाकी इसके अंदर हमें मैनुअल ए सी मिलता है, ए बी एस मिलता है विद ए बी डी, सोलह इंच के स्टील व्हील्स मिलते हैं, हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट मिलती है और इसके बेस वेरिएंट से हमें रिमोट सेंट्रल लॉकिंग मिलेगी। और ये भाई काफी अच्छी चीज करी है टाटा वालों ने कि बेस वेरिएंट से हमें रिमोट सेंट्रल लॉकिंग मिल गई है। बाकी इसके अंदर हमें थ्री ड्राइविंग मोड्स मिलता है, इको, सिटी, स्पोर्ट्स, और उसी के साथ इसके अंदर हमें सभी पैसेंजर के लिए थ्री पॉइंट सीट बेल्ट मिलती है। तो भाई टाटा है, सेफ्टी की चिंता करनी तो भूल जाओ कि इसके अंदर सेफ्टी के सारे फीचर टाटा देगी बेस वेरिएंट से, मतलब काफी बढ़िया चीज है। तो चलो बात करते हैं अब इसके सेकंड बेस वेरिएंट की, जो कि है प्योर प्लस, जो कि स्मार्ट वेरिएंट से एक लाख रुपए महंगा है, चाहे आप उसका पेट्रोल वेरिएंट लो चाहे डीजल वेरिएंट लो। तो इस वेरिएंट के अंदर हमें सेवन इंचेस की हार्मन की टच स्क्रीन मिल जाती है, जो कि आप लोगों ने देखी ना टाटा नेक्सॉन के अंदर पुरानी वाली आया करती, बड़ी गंदी सी लगती है मुझे वो, वही मिलती है इसके अंदर, मतलब प्योर प्लस के अंदर। और वहीं पे इसके अंदर हमें Android Auto, Apple CarPlay, cruise control. तो भाई टाटा वाले ने एक चीज सही करी कि भाई थोड़े इंपॉर्टेंट फीचर्स जो आने चाहिए गाड़ी के अंदर वो इसके बेस वेरिएंट से देने शुरू कर दिए, क्योंकि भाई एक मस्ट फीचर है ग्यारह लाख से ऊपर की गाड़ी के लिए। कॉस्ट कटिंग नहीं करी इस चीज में, और बाहर से लगाना सेफ नहीं होता, तो मेरे हिसाब से सबसे सही चीज करी टाटा वाले ने कि इसके अंदर क्रूज कंट्रोल दे दिया। बाकी इसके अंदर हमें फुल ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल मिलता है, फोर स्पीकर, इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल और फोल्डेबल ओ आर वी एम्स मिलते हैं, रिवर्स पार्किंग कैमरा मिलता है, steering mounted control, shark fin antenna, centre console के अंदर हमें आर्मरेस्ट मिलती है और फोर स्पोक एल्यूमिनेटेड लोगों के साथ आने वाले स्टीयरिंग व्हील मिलता है और डुअल टोन के साथ आने वाले व्हील कवर्स मिलते हैं, मतलब सोलह इंच के स्टील रिम ही मिलेंगे। बाकी इसका सेंट्रल कंसोल हमें टच बेस मिलता है। बाकी इसके डुअल क्लच ऑटोमेटिक के साथ इसके अंदर हमें पैडल शिफ्टर्स भी मिलेंगे। तो चलो बात करते हैं इसके अगले वेरिएंट की, जो कि है प्योर प्लस एस, जिसके टाटा वालों ने अभी तक प्राइस नहीं बताया कि क्या प्राइस होने वाले हैं, बट फीचर बता दिए कि क्या आएंगे उसके अंदर। और आप उम्मीद लगा सकते हो कि भाई वो थोड़े बहुत पचास या साठ हजार या अस्सी हजार, इससे ज्यादा महंगे नहीं होगा इसके प्योर प्लस वेरिएंट से। तो चलो देखते हैं कि प्योर प्लस एस वेरिएंट के अंदर टाटा क्या एक्स्ट्रा ऑफर करेगी। तो भाई जो प्योर प्लस के अंदर सारे फीचर्स मिलते हैं वो फीचर तो इसके अंदर मिलेंगे ही मिलेंगे, उसके साथ कुछ एड ऑन चीज हो जाएगी, जैसे कि हमें वॉइस असिस्ट के साथ आने वाली पैनोरामिक सनरूफ मिल जाएगी इसके अंदर, रेन सेंसिंग वाइपर मिल जाएंगे, ऑटो हेडलैम्प मिल जाएंगे और उसी के साथ साथ सत्रह इंच के हाइपर स्टाइल के साथ आने वाले स्टील रिम्स मिल जाएंगे। मिलेंगे स्टील रिम्स ही, अलॉय व्हील्स नहीं मिलेंगे, बट थोड़े स्टाइलिंग के साथ आएंगे, थोड़े अलग से आएंगे। तो चलो बात करते हैं इसके नेक्स्ट वेरिएंट की, जो कि भाई क्रिएटिव। और उस वेरिएंट को लेने के लिए आप लोगों को अपना budget one point two lakh rupees से बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि क्रिएटिव वेरिएंट का पेट्रोल में प्राइस है twelve point one nine lakh rupees, वहीं पे जो इसका डीजल वेरिएंट है उसकी प्राइस है thirteen point six nine lakh rupees. तो मतलब प्योर प्लस और क्रिएटिव के बीच में one point two lakh rupees का डिफरेंस है। तो देखते हैं भाई one point two lakh rupees के डिफरेंस में टाटा एक्स्ट्रा क्या ऑफर करती है इस कार के अंदर। तो इसके अंदर भाई टाटा की लेटेस्ट टेन इंचेस की इंफोटेनमेंट डिस्प्ले आ जाती है, जो कि देखने में काफी बढ़िया लगती है। बाकी इसके अंदर हमें फोर स्पीकर और फोर ट्विटर मिल जाते हैं, सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं विद एरो इंसर्ट। बाकी इसके अंदर हमें bi function full L E D headlamps मिलते हैं, फुल ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल मिलता है, स्मार्ट की मिलती है, स्टार्ट स्टॉप बटन मिलता है, वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो और Apple CarPlay, rear defogger, height adjustable driver और co driver seat belt, leather wrap steering wheel, cool glove box, shark fin antenna with G P S और वाईफाई कनेक्टिविटी। ये सब फीचर हमें एक्स्ट्रा मिलते हैं one point two lakh rupees देने पे। मतलब भाई मेरे हिसाब से अगर देखो तो भाई one point two lakh rupees देना इस वेरिएंट के लिए मुझे वैलिड नहीं लग रहा कि भाई एक्स्ट्रा देने चाहिए इस वेरिएंट के लिए। जो मेरे को इसका प्योर प्लस एस वेरिएंट है वो काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी लग रहा है। मेरे को तो लग रहा है भाई सबसे ज्यादा वेरिएंट इसका वही वाला बिकेगा, क्योंकि वो सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट लग रहा है मेरे को अभी तक। बाकी बात करें इसके अगले वेरिएंट की, जो कि क्रिएटिव एस, उसके लिए आप लोगों को इसके वन पॉइंट टू रेवोट्रॉन और one point five litre Kryojet engine के लिए आपको zero point five lakh rupees extra pay करने पड़ेंगे क्रिएटिव वेरिएंट से। और उसी के साथ साथ इस वेरिएंट के अंदर हमें एक और इंजन का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि है वन पॉइंट टू लीटर का जी डी आई हाइपरियन इंजन, जिसका प्राइस टाटा वालों ने रखा है thirteen point nine nine lakh rupees. तो इस वेरिएंट के अंदर में कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा फीचर ऑफर नहीं करती टाटा। इसके अंदर सारे वो फीचर आएंगे जिसके प्रीवियस वेरिएंट में आते थे। एक्स्ट्रा जो फीचर आएंगे वो है voice assist, panoramic sunroof, rain sensing wiper और ऑटो हेडलैम्प। उसके अलावा टाटा इसके अंदर कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा फीचर नहीं देती आपको। मतलब भाई आप लोग पचास हजार रुपए ज्यादा दे रहे हो तो टाटा आपको सिर्फ तीन ही फीचर एक्स्ट्रा ऑफर कर रही है इसके अंदर, जो कि भाई मैं मान सकता हूँ कि हाँ ठीक है, क्योंकि इसके अंदर पैनोरामिक सनरूफ आ रही है, वही इतने पचास हजार के लगभग की हो जाती होगी मेरे हिसाब से, पैंतीस चालीस हजार की तो वही होती होगी। बाकी अगर बात करें इसके अगले वेरिएंट की, जो कि है क्रिएटिव प्लस एस, जिसके अंदर टाटा काफी ज्यादा फीचर ऑफर करती है और उसी हिसाब से टाटा ने इसका प्राइस भी बढ़ा दिया है। तो जो क्रिएटिव एस वेरिएंट है इस प्राइस हमें वन लाख रुपीज ज्यादा मिलता है इसके नॉर्मल क्रिएटिव एस वेरिएंट से, इसके तीनों इंजन ऑप्शंस में। तो अगर बात करें इसके अंदर आने वाले एक्स्ट्रा फीचर्स की और एक्स्ट्रा चीजों की, तो क्या मिलती है इसके अंदर? तो इसके अंदर हमें अठारह इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं, सीक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं, connected L E D tail lights मिलती है, फ्रंट सेंटर्ड पोजीशन लैंप मिलता है, थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा मिलता है, एल ई डी फॉग लैंप मिलते हैं with cornering feature, hill descent control, T P M S, ten inch की digital instrument cluster, dashboard with moon lighting, rear armrest with cup holders, dual tone roof, front wiper with styling blades and arm, leather gear shifting knob. तो चलो बात करते हैं इसके अगले वेरिएंट की, जो कि अकम्प्लिश एस, जिसके लिए आप लोगों को टाटा वालों को one point five lakh rupees extra देने पड़ेंगे इसके सभी इंजन ऑप्शन के साथ। और उसी के साथ टाटा वाला आपको क्या एक्स्ट्रा ऑफर करते हैं ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ। Six way adjustable driver seat, ventilated front seat, voice assist sunroof with moon lighting, leatherette seats, J B L के फोर स्पीकर, फोर ट्वीटर और one subwoofer, electronic parking brake with auto hold, height adjustable co driver seat, sixty forty split seats. और इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट फीचर देती है टाटा, जो कि है भाई एयर प्योरीफायर, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है भाई वो। एक और सबसे बढ़िया चीज देती है टाटा इसके अंदर, वो है भाई वायरलेस चार्जिंग, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो भाई इस वेरिएंट के लिए आप लोगों को एक लाख रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। बाकी चलो बात करते हैं इसके टॉप वेरिएंट के, जिसके लिए आप लोगों को one point five lakh rupees extra देने पड़ते हैं। और उसी के साथ इस वेरिएंट के अंदर टाटा अपना वन पॉइंट टू लीटर का रेवोट्रॉन इंजन नहीं ऑफर करती है। इसके अंदर हमें सिर्फ टू इंजन ऑप्शन मिलते हैं, जो कि वन पॉइंट टू लीटर का हाइपरियन इंजन और वहीं पे वन पॉइंट फाइव लीटर का क्रायोजेट डीजल इंजन। और इसके अंदर टाटा में एक्स्ट्रा फीचर ऑफर करती है, जैसे कि पावर टेलगेट मिलती है with gesture control, twelve inches की टच इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलती है, सिक्वेंशियल एल ई डी डी आर एस मिलते हैं, एल ई डी टेल लाइट। और उसी के साथ टाटा इसके अंदर अपने I R A technology offer करती है, जिसके लिए आप लोगों को एक साल बाद या दो तीन साल बाद इसका सब्सक्रिप्शन पैक लेना पड़ेगा। तो भाई ये तो वैसे ही गिमिक सा फीचर लगता है मुझे। बाकी बाकी भाई कुछ लोगों के लिए इसका काफी यूज होता है कि भाई अपनी गाड़ी को फोन से ट्रैक कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। मेरे को बट इतना यूजफुल नहीं लगता वो फीचर। बाकी इसके अंदर हमें इलेक्ट्रोक्रोमिक I R V M मिलता है with auto dimming, express cooling का फीचर मिलता है और इसी वेरिएंट के अंदर हमें एडास मिलता है। बाकी किसी और वेरिएंट के अंदर एडास नहीं मिलता। और एडास के अंदर भी टाटा ने लगभग ट्वेंटी फीचर्स ऑफर करे हैं। बाकी अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी और आपको क्रेटा के साथ इस कार का कंपैरिजन चाहिए तो COMMENTS में बता देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना।